जब सरकारी नौकरी और सरकारी शिक्षा ही नहीं रहेगी तो आरक्षण आप कहाँ लेंगे? उसके सांसद ने बहुत पहले कहा था, ये दलित पिछड़े अब जाग गए हैं, अब आरक्षण को बोलकर खत्म करने की ज़रूरत नहीं है, हम आरक्षण को औचित्यहीन बना देंगे। आरक्षण रहे ना रहे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। इसलिए आपसे अपील कर रहा हूँ कि इस देश को ब्राह्मणवाद और पूंजीवाद ने मिलकर के गुलाम बना दिया है। हमारे पुरखे ने एक किताब लिखी थी गुलामगिरी, और यह उम्मीद थी उसे कि गुलामों को गुलामी का एहसास करा दो, वो अपनी बेड़ियाँ खुद तोड़ लेगा। मैं आज ये सवाल करके जा रहा हूँ, क्या इस देश के पचासी परसेंट बहुजनों को अपनी गुलामी का एहसास हो रहा है या नहीं हो रहा है? अगर हो रहा है तो आप अपनी बेड़ियाँ कब तोड़ोगे? न शिक्षा है, न रोज़गार है, न सरकारी नौकरी है, न देश बचा है, सब कुछ उनके हाथों में बेचा जा रहा है। आपके घर का एक इंजीनियर अगर दलित पिछड़ा है, वो अगर पुल गलत बना दे तो पूरी कौम को बदनाम करते हो कि आरक्षण वाले ऐसे ही होते हैं? ये बात सही है कि नहीं है?
मैं सवाल पूछता हूं कि इस देश को लूट करके भागने वाले किसकी जाति बिरादरी के लोग थे?